हाय गाइस, कल की वीडियो में मैंने आपको कराया था masculine and feminine nouns और आज हम करने जा रहे हैं उसकी practice worksheet number one. Practice worksheet start करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये वाली वीडियो जाएगी मेड फॉर किड्स में, इसके नीचे आप कमेंट नहीं कर पाओगे। तो अगर आप मेरे से कुछ पूछना चाहते हो, मुझे कुछ बताना चाहते हो, कुछ डिस्कस करना चाहते हो, मेरे चैनल पर बहुत सारी ऐसी वीडियोस हैं बच्चों जहां पर कि आप मुझे जाकर जिनके नीचे आप लिख सकते हो कमेंट सेक्शन में, ठीक है। बट अगर आपको वो मुश्किल लगता है तो मैं आपको व्हाट्सएप नंबर दे दूंगी अपना इस वीडियो के एंड में, उस व्हाट्सएप नंबर पर जाकर आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर देना। बट बेटर वही रहेगा अगर आप किसी और वीडियो के नीचे जाके कमेंट कर लो, क्योंकि मैं व्हाट्सएप बहुत कम देखती हूँ और ये जो कमेंट्स वगैरह होते हैं ये तो मैं देखती ही रहती हूँ पूरा दिन। तो और मैं चाहती भी हमेशा ऐसे हूँ कि जो भी आप मुझसे क्वेश्चन पूछो मैं साथ के साथ उसको जवाब जरूर दे दूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, जिसमें हम करेंगे feminine and masculine nouns की वर्कशीट। तो क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है change the gender of the underline nouns. Gender change करना है, मतलब अगर masculine नाउन दिया हुआ है तो feminine नाउन बनाना है, अगर feminine दिया हुआ है नाउन तो masculine नाउन में चेंज करना है, ठीक है। तो इस तरह से उसको बोलते हैं gender को चेंज करना, ठीक है। तो चलो करते हैं स्टार्ट। अगर कल की वीडियो नहीं देखी है तो पहले देख लो वो, क्योंकि उस वो अगर नहीं देखी होगी ना तो फिर आपको ये अच्छे से समझ में नहीं आएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। The prince loves shiny clothes, इसमें प्रिंस को अंडरलाइन करना है। The prince loves shiny clothes, जो प्रिंस है वो शाइनी क्लोथ्स जो है वो पसंद करता है, उसको अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे प्रिंस का हो जाएगा प्रिंसेस, ठीक है। The princess loves shiny clothes, जो प्रिंसेस है उसको शाइनी क्लोथ्स पसंद है, मतलब प्रिंस का gender चेंज किया तो क्या बन गया, प्रिंसेस, ठीक है। नेक्स्ट है his brother is very intelligent, brother, ठीक है। तो ब्रदर का gender चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, sister. His sister is very intelligent, ठीक है। Next, she has a cute dog, dog को अंडरलाइन कर रही हूं मैं। तो डॉग का जो होता है gender चेंज करते हैं तो उसका होता है बिच, ठीक है। तो इसका क्या होता है, डॉग मतलब मेल डॉग जिसको हम बोलते हैं कुत्ता, और बिच क्या होती है, कुतिया, ठीक है। मतलब फीमेल डॉग जो होता है उसको हम बोलते हैं बिच, ठीक है। फीमेल डॉग को क्या बोलते हैं, बिच बोलते हैं। Next, the king loved his son, इसमें मैं दो को अंडरलाइन कर रही हूँ, किंग को भी और सन को भी, ठीक है। The king, king का क्या होगा, gender चेंज करेंगे तो क्वीन, राजा रानी, ठीक है। लव्ड हिज, अब यहाँ हिज भी चेंज होगा क्योंकि कई बार ऐसी चीजें होती है कि हमें साथ साथ वो भी चीज चेंज करनी पड़ती है, तो यहाँ पे हो जाएगा हर, ठीक है। The queen loved her son की बजाय क्या आ जाएगा, डॉटर, है ना। सन का क्या होता है, डॉटर, सन मतलब बेटा, डॉटर मतलब बेटी, ठीक है। तो इस तरह की अगली वीडियो में मैं आपको कराऊंगी इस तरह की और भी सेंटेंसेस जिसमें आपको gender चेंज करने के अलावा और भी बहुत सारी चीजें चेंज करनी पड़ेंगी, तो उससे क्या होगा, आपकी और भी ज्यादा प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट है a deer is running in the forest. Deer क्या होता है? हिरन। डियर को अंडरलाइन कर रही हूँ तो डियर का gender चेंज करते हैं तो होता है doe. A doe is running in the forest. ये हिरन, ये हिरनी, ठीक है। तो वो फॉरेस्ट में, जंगल में भाग रहा है, हिरनी जंगल में भाग रही है, ठीक है। My father is an engineer. Father को मैं अंडरलाइन कर रही हूँ तो फादर का gender चेंज करेंगे तो मदर। मेरे पापा एक इंजीनियर है, मेरी मम्मी एक इंजीनियर है, ठीक है। फादर का gender चेंज करेंगे तो mother. I saw a gander in the zoo. मैंने जो जू के अंदर एक गैंडर देखा। ये क्या होता है? हंस। इसका क्या मतलब होता है? हंस होता है, ठीक है। I saw a goose in the zoo. Goose क्या होती है? हंसनी, ठीक है। तो मैंने एक हंसनी को देखा जू में। That girl is my niece. That girl, इसमें मैं दो को अंडरलाइन कर रही हूँ, गर्ल को भी नीस को भी। तो गर्ल का चेंज करेंगे gender तो क्या बन जाएगा? बॉय, और नीस का होता है नेफ्यू। नीस क्या होता है? भतीजी या फिर भांजी, ठीक है। और नेफ्यू क्या होता है? भतीजा या फिर भांजा, ठीक है। A horse is in the field. जो हॉर्स है वो फील्ड में है, ठीक है, खेत में है। तो हॉर्स का होता है मेयर, ठीक है। ये होता है हॉर्स घोड़ा, मेयर घोड़ी, ठीक है। आई होप आपको पता होगा। नहीं, मेयर तो शायद आपको नहीं पता होगा पहले, लेकिन हॉर्स का तो पता होगा पक्का, है ना। My landlady is very nice. जो मेरी मकान मालकिन है ना वो बहुत नाइस है, बहुत अच्छी है। तो लैंडलॉर्ड का हो जाता है लैंड, लैंडलेडी का हो जाता है लैंडलॉर्ड। मेरे जो मकान मालिक, मकान मालकिन, मकान मालिक, ठीक है, is very nice. I hope बच्चों ये वाला वीडियो आपको पसंद आया होगा। और अगर आप एक पेरेंट हो, टीचर हो, ये वाला वीडियो देख रहे हो तो बेझिझक आप अपने बच्चों को, स्टूडेंट्स को ये वाली वर्कशीट दे सकते हैं। इससे उनकी खूब प्रैक्टिस हो जाएगी। और ये जो है आप यहाँ पर ऐसे अंडरलाइन करके यहाँ पे डैश छोड़ देना, है ना, या फिर उनको बोलना कि पूरा का पूरा सेंटेंस दोबारा से लिखें। जैसे कि आपने ये सेंटेंस लिख दिया उनको, a deer is running in the forest, ये सेंटेंस लिख दिया और डियर को अंडरलाइन कर देना और ऊपर बना, बता देना उनको that you have to rewrite the sentences, कि दोबारा से आपको रीराइट करने हैं बाय चेंजिंग द gender, ठीक है। तो उसके आगे डियर का वो डो लिखेंगे और पूरा सेंटेंस भी लिखेंगे। इससे बच्चों के ना लिखने की प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो चलो करते हैं आज का वीडियो यहीं पे एंड। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। कोई क्वेश्चन हो, कुछ भी पूछना हो, बताना हो तो जरूर आप बेझिझक होकर पूछ लेना, क्योंकि अगर आज आप पूछोगे तो आप इंटेलिजेंट पक्का बन जाओगे। चलो करती हूँ आज का वीडियो यहीं पे एंड। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर ऑफ योरसेल्व्स।